नमस्कार बिहारी नियूज देख रहे हैं आप बहु आपके साथ मेहा और इसी के साथ करते हैं बुलेटिन का गाज और सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्ख्यों पर अब हाथ में टाबलेट लेकर छातरों को पढ़ाएंगे सिक्षक सरकारी टीचरों को कंप्यूटर भी मिलेगा देखेगा टाबलेट के साथ पढ़ाई का नया अंदाज पुलिस कर्मियों के लिए नई चेतावनी ड्यूटी पर वर्दी नहीं पहनने पर होगी सक्त का रवाई ड्यूटी पर वर्दी पहनना अनिवार अस्मार्ड मीटर उप भुखताव के लिए अची खबर अब एक साथ नहीं कटेगी एरियर रासी नया आदेश जारी एक इस्कूल में नई होगी पती पत्नी की निवती सिक्षा बेभाग में मन्थन जारी आ रही समस्याय जरूरी आकडों का भाव बन रही चुनाओती और बिराट रोहित के फैन है आकाश डीप दोनों को बताया गौड आफ किरकेट रोहित की कप्तानी की जम कर कर दी तारीफ अब खबरे बस्तार से ब्यार के सभी सरकारी स्कूलों को टेक्निलोजी के दुनिया से जोडने की दिसा में एक बड़ा कदम उठाया जा रहा है राजजी के सिक्षा वेभाग ने परस्तावित किया है कि सभी सरकारी स्कूलों में 1,65,000 टाबलेट और कम पेटर दे जाएंगे इस योजना को लागो करने के लिए लोक वृत समीती की मंजूरी का इंतजार है जिसके बाद इसे राजजीत काबिनेट के सामने पेस किया जाएगा परस्ताव के मताबिक हर टाबलेट की लागत 14,000 रुपए है हलांकी समगरी सिक्षा अभियान के तहट प्रती टाबलेट पर 10,000 रुपए की बवस्ता है जिस यहार टाबलेट के लिए 4,000 रुपए की अतरिक 83 की आउस्सित्ता पड़ेगी जो कुल मिलाकर लगबग 70 करोड रुपए होती है विबाग द्वारा तयार परस्ताव में टाबलेट के उपयोग के बारे में भी बताया गया है कि यह टाबलेट स्कोल की समपती होगे स्कोल के परधाना ध्यापक और सिक्षकों द्वारा चात्रे चात्राओं को पठन पाठन में इसका उपयोग किया जाएगा बियार में पुलिस कर्मियों के ड्यूटी के दौरान वर्दी नहीं पहनने की घटनाव को लेकर पुलिस मुख्याले ने सक्त निर्देश जारी किया है पुलिस मुख्याले ने सभी पुलिस अधिक्षकों को पत्र भेज कर मामले की गंभरता को रिखानकित किया है डियोटी के दौरान साधे कपड़े पहनने वाले पुलिसकर्यों के खिलाफ अब कारवाई की जाएगी और इसकी जानकारी भी उच्छ अधिकारियों को दी जाएगी स्पी सिटी भागलपूर रामदास ने इसलापरवाई को चिंताजनक बताया है और कहा कि ये स्थिति किसी भी केमत पर बरदास नहीं की जाएगी उन्होंने पुलिसकर्यों की पैचान सुरू कर दी है और उन्हें चिताया है कि डियोटी पर हमेशा वर्दी पहनना अन्यवार रहे है बियार में स्मार्ट पिरपेड मिटल लगाने वाले बिजले उपभुकताओं के लिए राहत की खबर आई है अब बगाया वसूली मासिक आउसत खपत के आधार पर की जाएगी जिससे उपभुकताओं को आर्थिक बोसे कुछ राहत जरूर मिलेगी साउथ बियार पावर डिस्टिब्यूशन कंपनी लामिटिर ने ये निर्णाय तुरंत परभाव से लागू कर दिया है कंपनी अधिकारों ने बताया कि अब तीन महीने की खबत का आउसत लेकर उसके केवल 25 फिस्दी रासी ही एक महीने में वसूली जाएगी इसे पहले 300 दिनों के भितर बकाया वसूली की परकिरिया उपभुगताओं के लिए बहत कठिनाई भरी सावित हो रही थी इस नायन नियम के लागू होने से खास कर ग्रामेड एलाकों में उपभुगताओं को बड़ा सहारा मिलेगा जहाँ विजली बिलो का भारी बकाया मौजूद है राजभर में क्रिसी विकास के दिसा में एक बड़ा कदम उठाया गया है बहार सरकार ने 15 अनुमंडल अस्तरी संजुक्त क्रिसी भवन के निर्वार का निर्ण लिया है जोसे क्रिसी विवाग से संबंदित सभी कार्याले एक ही अस्थान पर संचालित किये जाएंगे इन भावनों का निर्मार पटना जिली के पटना सिटी, बाढ़, दानापूर, मसोड़ी, पाली गंज नालंदा की राजगीर हिलसा, भोशपूर के जग्दिसपूर, पीरो, रोतास के देरी, बकसर के डुम्राव, कैमूर के मोहनिया और भागलपूर के कहलगाउं और नौग पूरेश्टेस्टों पर जल्द ही सिलेपिंग कैपसूल पॉड्स की सुविधा सुरू हो रही है, ये कदम यात्रियों को लेट होने वाली ट्रेनों की समय में अराम दायक अनुभाव दिलाएगा, सिलेपिंग कैपसूल पॉड एक छोटा सा कमरा है, जो खासत और पर सोने के लिए डिजाइन किया गया है, इन पॉड्स में फोन, चार्जिंग, लॉकर, इंटरनेट, कनेक्शन और डिलेक्स, बात्रूम जैसी आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध हैं, जहां वे अराम से अपनी थाकार उतार सकेंगे, सुविधा को लागो करने के लिए टिंडर परकरिया शुरू की जाएगी, टिंडर के माध्यम से पॉड्स के निर्माड के लिए आउस्यक मानकों को पूरा किया जाएगा, हलांकि अभी तक ये असपश नहीं है कि ये सुविधा कब सुरू होगी, लेकिन रेलवेज पर तेजी से काम कर रहा है ब्यार में सिक्षकों के तबादले के लिए नई निती को अंतिम रूप देने की परकरिया में कई समस्याएं सामने आ रही है सिक्षक विभाग बिसिस रूप से एक महत्पूर परावधान पर बिचार कर रहा है जिसमें सिक्षक पती पतनी को एक ही स्कुल में न्यूकती नहीं देने का परस्ताव है सबसे बड़ी चुनावती सिक्षकों की पहचान है क्योंकि विभाग के पास इस संबंध में कोई डेटा उपलब नहीं है सरकारी सुची में श्रामिल 19 गंभीर बिमारियों से ग्रस सिक्षकों को राहत देने की भी योजना बनाई जा रही है लेकिन दास्तवेजों की कमी जैसे की मैरिज सर्टिफिकेट के अभाव में सवस्या और बढ़ गई है एक बिकल्प पती पतनी को एक ही ग्राम पंचैत में न्यूक्त करने का है लेकिन इससे भी बेवहारिक चुनावतिया उत्पन हो रही है वैसे एक छबे भाग को नई तबादला निती को अंतिम रूप देने में कई चुनावतियों का सामना करना पड़ रहा है बिहार के कैमूर से पुलिस ने एक फरजी दारोगा और उसके दो साथियों को गरफतार किया है असडीपियों श्यू संकर कुमार के अनुसार मुख्या आरोपी तिरिलो की चोहान और संजय चोहान यूपी की रामडगर का रहने वाला है वै उसके दो साथी संदीप कुमार ने साथ जुमिरजापूर और संजय साहनी जो वरानसी के रहने वाला बता जा रहा है बता दे ये तीनों आरोपी स्विप्ट डिजायद कार से हाटा बजार पहुँचे जहां एक ब्यक्ति को पकड़ लिया खुद को यूपी पुलिस का दरोगा बता कर 22,000 रुपए वसूली कर लिये और फिर 20,000 रुपए एक पेमेंट एप की जरीए ट्रांसफर करने की मांग क पारी मिलने पर चैनपुर्थाने और डी आयो की टीम ने संजुक तुरुप से कारवाई की और आरोपियों को घरफतार कर लिया पुलिस ने आरोपियों के पास ये चार मोबाइल 22,000 रुपए नगध हतकड़ी रस्सी और अन्ने समागरी बरामत की है बिबियसी द्वारा आयोजेत सतरवी परिक्षा में आयोग ने एक मैत पूर निर्न लिया है इस बार परिक्षा किंद्रों पर उपस्तित सभी उमिद्वारों को अलग-अलग प्रस्न पत्र दिये जाएंगे आयोग ने एसे जिर्थ तक विबिन सेटों में प्रस्न पत्र बातनी का निर्नलिया है जिससे नकल की संभावना कम हो जाएगी इस बार प्रस्न पत्र का पैटर्न भी बदला गया है और आयोग ने छपाई में उच गुडवत्ता का ध्यान रखा है इसके साथ ही प्रस्न पत्र की सुरक्षा को बढ़ाने के लिए विसीस तकनीकों का उप्योग किया जाएगा परिक्षा के दौरान प्रस्न पत्र की परिवहन और बित्रन की परकिरिया में भी सुधार किया गया है आयोग ने कहा कि सभी परस्न पत्र सुरक्षित रोप से परिक्षा केंद्रों तक पहुँचेंगे जिसके लिए बिसीस निगरानी और सुरक्षा उपाय लागू किये गए है सभी जिलो को पत्र भीच कर जागरुकता कारिकरम आयोजित करने का नर्देश देया है सभ्यान का उदेश से अंचाहे गर्ब से बचने को उपायों के बारे में लोगों को जानकारी देना है बतादे कि गर्ब निरोधक के इस्तवाल से मातरी मृत्यू दर में 20-30 फिस्दी तक कमी आती है और राज्जु में 90% मैलाय बंद्याकरन का बिकल्ब चुन रही है स्वास्त बिभाग के आकड़ों के अनुसार सरकारी अस्पतालों में हर साल लगबग 4-4.5 लाग मैलाय बंद्याकरन करवा रही है जबकि 3.5 लाग मैलाय कौपर टिक आयुप्यों कर रही है जिसे देखते हुए स्वास्त बिभाग जागरुकता आभियान चला रही है ब्यार स्रम संसादर बिभाग ने राज्ज के सभी करखानों का ब्यापक सर्विक्षड करने का ने ने लिया है ये कदम राज्ज में संचालित करखानों की सही संख्या का पता लगाने और सर्मिकों के सुरक्षा मानकों का पालन सुनिशित करने के लिए उठाया गया है बतादे कि राजे सरकार का मानना है कि कई छोटे करखाने ऐसे हैं जिनकी जानकारी अभी तक उपलब नहीं है इन कारखानों में अक्सर सर्मिकों के साथ अन्याय होता है और सुरक्षा मानोकों की अंदेखी भी की जाती है जिससे दुरघटाओं का खत्रा बढ़ जाता है सरकार ने इस सर्वेक्षड के तरद परतेक जिले में एक टीम गठित करने का निन लिया है ये टीम सभी करखानों का निरक्षड करेगी और जो कारखाने मानोकों का पालन नहीं कर रहे होंगे उनके खिलाब सक्त का रवाई करेगी बिहार के किरिसी बंतरी बंगल पांटी ने नई दिली में फिकी दोरा यूजित इंडिया में जो समिट के दस्वे संसकरन का उधगाटन किया है इस उसर पर और उनने बताया कि बिहार मक्का उत्पादन में देश का पाचवा सबसे बड़ा राज्य है जिसमें बिहार का योगदान लगवग 11% है बंतरी ने उध्योग पतियों और संस्थानों से अप्रिल की कि वेबिहार में मक्का अधारित उध्योग और बीज उत्पादन के लिए अपनी हिस्सेदारी को निभाएं उन्होंने ये भी कहा कि राज्य सरकार इस दिशा में हर संभाव मदद देने के लिए तयार है मुझफर पुर्जिली में जद्यू MLC दिने सिंग और 42 सांसत बीडा देवी के बेटे छोटु सिंग की बिते 23 सितंबर को सडग दुरगटा में मौत हो गई थी अब छोटु सिंग की मौत पर सवाल उठ रहे हैं उनके पिता ने मृत्यू को दुरगटना मानने से इंकार कर दिया है MLC दिने सिंग ने पुलिस को एक आवेदन दे कर कहा है कि उनके बेटे की मौत दुरगटना से नहीं हुई है बलकि साजिस के तर्थ हत्या की गई है इस मामले की गहन जाज करने की भी उन्होंने मांग की वैस मामले पर कॉंग्रिस बदाएक विजेंदरे चौधरी ने सवाल उठाए उन्होंने का कि घटना के पीछे की सच्चाई जानने के लिए पूरी तरह से निस्पक्षु जाज होनी चाहिए आरोब लग रहे है पुलिस जाज के बाद ही पता चलेगा कि सांसद बीडा देवी के पुत्र छोटु सिंग के मौत सड़क दुरघटा में हुई है या हत्या क्या गया है पीएम नरेंद्र मोदी ने पुरुपरधान मंतरी मनमोहन सिंग को उनके बानबवे जनम दिन पर बधाई दी पुरुपरधान मंतरी मनमोहन सिंग का जनम 1932 में हुआ था उनका जन पंजाब के गाह गाह में हुआ था जो अब पाकिस्तान का एसा है मन्मोहन सिंग 24-24 तक देश के प्रधार मंतरी रहे हैं पुरुप्रधान मंतरी मन्मोहन सिंग को उनके जनम दिन के बदाई देदे प्यएम मोदी ने Sony Media पर लिखा पुरपरदानमंतरी डॉक्टर मनमोहन सिंग जी को जनम दिन की सुब कामना है मैं उनकी दिरगायू होने और अच्छी स्वास्त की कामना करता हूँ वही लोकसभावे नेता विपक शुराउल गाधी ने भी उन्हें जनम दिन की शुब कामना आई दी है भारत और बंगलदिस के बीच दो मैचों की टेस्ट सिरिश्व का पहला टेस्ट भारत ने 280 रन से जीत कर अपने नाम किया इस जीत के बाद अब टीम इंडिया की नजरे कानपूर में 27 सितंबर को होने वाले दूसरे टेस्ट परते की है अकास दिप जिनोंने पहले टेस्ट में सांदार परदर्सन किया उन्होंने कप्तान रोहित सर्मा और पुरु कप्तान बिरात कोहली की तारीफ की है अकास दिप ने रोहित सर्मा को सपोर्टीब कप्तान बताते वे का कि उनके नेतरितों में खेलना एक अनोखा अनुभाव रहा है उन्होंने का कि मैंने कभी नहीं देखा कि कोई कप्तान इतनी सरलता से चीजों को संभाले रोहित और बिराट जैसे दिगज खिलाडियों में मिहनत और समरपड की एक अलग ही मिसाल है विते दिन हमारी द्वारा पुछे गए सवाल का जवाब आप लोगों से बहुत लोगों ने हमारी कमेंट बॉक्स एक्सर में लिकर दिया है जिन्होंने हमारी द्वारा पुछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रभी कुमार राम तुलसी रिसी देव आलोग पिरेदर्सी कुस कुमार यादव नितीज कुमारी सुमेर राम नरायन यादव अमरेंद्र कुमार रंजू अंकीत सिंग छोटू रजा जितिं है सिक्षकों के ट्रांसफर पोस्टिंग निती के ताथ पती पत्ति को एक ही स्कुल में पढ़ाने पर आपकी क्या राया है आप अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सक्षन में लिख कर जरूर बताएगा आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के ल बने बदाट